Good evening students, welcome to Learners Academy. Good evening. Okay, तो जैसा कि आप लोग कह रहे हैं कि पुराना रिकैप चाहिए आप लोगों को, है ना? चलो, तो वैसे भी अपन कर लेते हैं, बोलने की जरूरत नहीं होती है। अपन जो नेक्स्ट टॉपिक शुरू करते हैं उससे पहले अपन देख लेते हैं कि अपने अपन ने क्या क्या सीखा था। So let's recall what all we have studied till now in the chapter. Chapter की बात नहीं कर रहा हूं मैं, स्पेसिफिकली प्लेन की बात कर रहा हूँ। ओके, एक्सरसाइज टू के बाद जब अपने प्लेन स्टार्ट किया, उसकी शायद एक या दो क्लासेस ही हुई है, तो उसमें हमने क्या क्या सीखा। तो प्लेन में हमने बेसिकली सीखा है प्लेन की equation, equation of a plane बनानी सीखी हमने अभी तक, राइट? Equation of plane. तो वैसे तो तीन कंडीशंस गिवन थी। पहली कंडीशन थी कि distance from the origin given हो, distance from the origin, distance from the origin given हो, किसका? प्लेन का, ठीक है ना? Distance of the plane from the origin given हो। और दूसरी चीज क्या गिवन होती थी इसमें? Normal vector, normal vector given होता था। तो इस फॉर्म में, इस फॉर्म में जो Equation of Plane बनती थी वो क्या बनती थी, याद है किसी को? Vector r dot n cap equal to d, ये बनती थी। जहां पे डी तो क्या होता था, डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन, और एन कैप क्या होता था, वो नॉर्मल यूनिट Vector होता था। क्या होता था? Normal unit vector. In case unit vector given नहीं है तो फिर वो इक्वेशन कुछ ऐसी हो जाती थी, राइट? कैपिटल डी। यहाँ पे d distance from the origin नहीं होता था, यहाँ पे फिर डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन निकालना पड़ता था आपको। कैसे? डी इक्वल टू इस डी को अपन को डिवाइड करना पड़ता था, ये जो Vector n है इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करना। तो ये तो थी एक फॉर्म, राइट? सेकेंड फॉर्म में हमको क्या गिवन होता था? सेकेंड फॉर्म में हमको
सर ये कैपिटल डी क्या था?
अगर यहाँ पे ये यूनिट Vector नहीं है, अगर यहाँ पे ये यूनिट Vector है तो ये तो है स्मॉल डी, यहाँ पे ये स्मॉल डी भी एक नंबर है और कैपिटल डी भी है, दोनों एक नंबर। बट अगर आपने यहाँ पे यूनिट Vector लिया है, देन जो ये डी होगा ये डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन होगा उस प्लेन का, उस प्लेन का ओरिजिन से दूरी होगी, ठीक है। और इन केस अगर ये यूनिट Vector नहीं है तो यहाँ पे जो नंबर रखा हुआ है वो डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन नहीं होगा। फिर उस केस में डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन कैसे निकालेंगे? ये d equal to distance from the origin है, कैसे निकालेंगे? इस नंबर को इस Vector के मैग्नीट्यूड से डिवाइड करके निकालेंगे, ठीक है, ठीक है। चलो सेकंड केस में हम Equation of Plane कैसे निकालते थे? एक हमको कोई भी एक पॉइंट गिवन होता था, a point lying on the plane, a point lying on the plane, and साथ में नॉर्मल Vector, साथ में नॉर्मल Vector। नॉर्मल Vector समझते हो क्या होता है? प्लेन से परपेंडिकुलर कोई भी Vector, ठीक है। तो इस केस में हम कैसे इक्वेशन बनाते थे, याद है किसी को?
बोलो। नहीं, वेक्टर इक्वेशन की बात करो पहले। Vector r minus vector a dot vector n equal to zero. इस तरीके से इक्वेशन बनती थी, जहाँ पे वेक्टर ए तो क्या होता था, वो वाला पॉइंट होता था जो लाया कर रहा है, और वेक्टर एन ये नॉर्मल वेक्टर होगा, ठीक है ना। अच्छा, अब दोनों क्या, हाँ पोजीशन वेक्टर, पॉइंट का पोजीशन वेक्टर तो होगा वेक्टर ए, और नॉर्मल वेक्टर जो गिवन होगा वो हो जाएगा वेक्टर एन। अच्छा, दोनों की Cartesian Form बता, बता दो फटाफट से। तो इसमें Cartesian Form क्या बनती थी, vector r into dot n cap करेंगे तो इधर जो Cartesian Form बनती थी वो बनती थी L x plus M y plus N z equal to small d, ठीक है। और अगर सेकंड वाला केस है, इन केस अगर ये यूनिट वेक्टर नहीं है तो एल एम एन चेंज हो जाएँगे डायरेक्शन रेशियोज में, a x plus b y plus c z equal to capital D, ठीक है ना। और वही सेम चीज कि इसमें जैसे डी निकालते थे d divided by vector n, तो इसमें डी कैसे निकालेंगे, d divided by magnitude of vector n क्या हो जाएगा, a square b square c square का। ये तो हो गया इधर की Cartesian Form. इधर की Cartesian Form की बात करें तो बोलो वेक्टर एन के डायरेक्शन रेशियोज मान लेंगे अपन A B C, capital A capital B capital C, तो ये इक्वेशन बनती थी ऐसे a into x minus x one और x one y one z one क्या हो जाएँगे वेक्टर ए के, वेक्टर ए के डायरेक्शन रेशियोज है ना, okay, plus b into y minus y one plus c into z minus z one equal to zero. ये इसकी Cartesian Form. तो अभी तक अपन ने यही कवर किया है जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, दो तरह की इक्वेशंस, उनकी वेक्टर फॉर्म और Cartesian Form. ठीक है, चलें आगे। ठीक है, any doubts till now? Okay, अब next topic as you can see कि तीसरा टॉपिक सर ये था कि Equation of a Plane, देखो स्क्रीन पे दिख ही रहा है, वैसे लिखना क्या, Equation of a Plane passing through three Non Collinear Points, कि अब अगर आप, आपको तीन Non Collinear Points, एक दो तीन, ऐसा कोई तीन Non Collinear Points मिल जाए तो इससे कौन सा प्लेन पास होगा, उस प्लेन की इक्वेशन कैसे बनाएँगे, ये सीखना है। ठीक है, समझ में आई बात? अब सुनिए ध्यान से, जब मैं तीन Non Collinear Points की बात कर रहा हूं, तीन Non Collinear Points की बात कर रहा हूं जो कि प्लेन पे लाई करेंगे, जो कि लाइंग ऑन द प्लेन, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमको कुछ कॉन्सेप्ट्स और समझने होंगे, जिसमें से एक, एक कॉन्सेप्ट होता है Scalar Triple Product. क्या होता है? Scalar Triple Product. हालाँकि ये आरबीएससी की बुक में ये वेक्टर चैप्टर में ही आ जाता है। जैसे Scalar Triple Product है, वैसे Vector Triple Product भी है। दोनों कॉन्सेप्ट वेक्टर चैप्टर में ही शामिल थे, बट सीबीएसई एनसीईआरटी में नहीं है। तो लेकिन इसका यहाँ पे यूज है, इस जगह पे यहाँ पे यूज है। इवन एनसीईआरटी में तो इसका जिक्र भी नहीं है, बट हमको सीखना पड़ेगा। उससे क्या होगा कि ये जो तीसरा केस है ना, तीन Non Collinear Points वाला, ये बहुत फास्ट, बहुत अच्छे से समझ आएगा। और Scalar Triple Product आपको वैसे भी पता होना चाहिए Class 12th student को, क्योंकि अगले साल तो फिर आपको ये सारी चीजें सीखनी है, इस बार नहीं है तो क्या हुआ, ठीक है। तो इस केस को समझाने के से पहले मैं आपको ये समझाने वाला हूं, फिर उस केस की बात करूंगा। Okay, so the next heading is Scalar Triple Product of Three Vectors. Scalar Triple Product of Three Vectors is our next topic. यहां तक हमने लास्ट कर लिया था। Scalar Triple Product स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है आपको। हम्म, पहले रीड करते हैं। देखो बच्चों, रीड करो। The combination of dot and cross products of three vectors. यहां तक समझ आया? कोई भी तीन वेक्टर्स का डॉट और क्रॉस का कॉम्बिनेशन चाहिए, पूरा डॉट प्रोडक्ट भी नहीं हो, पूरा क्रॉस प्रोडक्ट भी नहीं हो, दोनों का कॉम्बिनेशन हो। अच्छा, जब ये डॉट और क्रॉस का कॉम्बिनेशन है तो फिर इसका नाम स्केलर क्यों, ट्रिपल से तो समझ में आ गया अभी तीन वेक्टर्स हैं, बट इसका नाम स्केलर क्यों रखा गया? बिकॉज इसका आंसर एक स्केलर क्वांटिटी होगी, which results in a scalar quantity. और अगर आंसर एक वेक्टर क्वांटिटी होती है तो फिर उसका नाम हो जाता है Vector Triple Product. उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है, हम डिस्कस करेंगे ओनली Scalar Triple Product. फिर से देखो, the combination of dot and cross products of three vectors which will result in a scalar quantity is said to be the Scalar Triple Product of the three vectors. यहां तक नोट डाउन करो।
सर ये तीनों वेक्टर सेम प्लेन पे होंगे ना?
नहीं, जरूरी नहीं है। ये तीनों वेक्टर्स एनी वेक्टर्स हैं। ये तीनों वेक्टर्स क्या हैं बेटा? एनी वेक्टर्स हैं। अभी जब ये सेम प्लेन पर होंगे तब Scalar Triple Product क्या होगा उसकी बात करेंगे। जब ये सेम प्लेन में नहीं होंगे तब Scalar Triple Product क्या होगा उसकी भी बात करेंगे। ओके, अभी तो केवल Scalar Triple Product क्या होता है वो समझो आप। एक्चुअली वो तो जो तीन पॉइंट्स है वो एक प्लेन पे लाया कर रहे हैं ना, तो उन तीन पॉइंट से तीन वेक्टर बन सकते हैं ना, तो उससे कॉन्सेप्ट निकल के आता है कोप्लानैरिटी, वो आपके कोर्स में है, बट इधर एनसीईआरटी में पता नहीं क्यों मुझे समझ नहीं पाया कि सीक्वेंस में नहीं दिया हुआ, उसको लास्ट में दिया हुआ है। जबकि कोप्लानैरिटी समझ में आएगी तो ही ये तीसरा केस समझ में आएगा, क्योंकि तीसरे केस में तीनों पॉइंट्स प्लेन पर हैं। तो मैं आपको Scalar Triple Product समझा रहा हूँ, फिर कोप्लानैरिटी समझा रहा हूँ, फिर बात करूंगा तीसरे केस। कभी ना कभी तो सीखना ही है, तो क्यों ना आज ही सीखें। यहां तक नोट डाउन हो गया?
And please writing speed थोड़ी सी फास्ट रखेंगे बिकॉज़ ज़्यादा मैक्सिमम टाइम अपन समझने पे कंज्यूम कर पाए, है ना? ओके सर ये किस तरीके का होता है ये तो समझ में आ गया कि तीन प्रोडक्ट्स के डॉट एंड क्रॉस का कॉम्बिनेशन होगा। तो ये इस तरीके का होगा जैसा आपको नीचे दिखाई दे रहा है। कोई भी एक Vector तो बाहर निकालो और बचे दो Vector का क्रॉस करो और फिर इन दोनों का डॉट करो। इन दोनों का डॉट करो। A dot B cross C तो ये डॉट एंड क्रॉस का कॉम्बिनेशन हो गया। अच्छा और क्योंकि डॉट प्रोडक्ट कॉम्यूटेटिव होता है तो आप बी क्रॉस सी पहले भी लिख सकते हो और ए Vector बाद में भी लिख सकते हो। कैसे भी दोनों में से कर सकते हो। अच्छा इसका आंसर Scalar Product होगा क्या? स्केलर क्वांटिटी होगी क्या? बिल्कुल होगी। देखो बी क्रॉस सी एक Vector क्वांटिटी होगी। ये ऑलरेडी एक Vector है। Vector डॉट Vector क्या आ जाएगा? स्केलर तो आंसर स्केलर आएगा, चाहे इधर से करें या उधर से करें। क्लियर है? तो ये लिख लो it is of the form A vector dot B cross C और B cross C dot A vector since it is commutative we can write both the ways.
पहले क्रॉस प्रोडक्ट करके फिर डॉट प्रोडक्ट करते तो वो Vector Triple Product हो जाता है।
अगर अपन पहले, नहीं Vector Triple Product में A cross B cross C होता है।
यहाँ पे सिर्फ दो Vectors आए तो उनका डॉट प्रोडक्ट हुआ अगर क्रॉस होता तो।
हम्म। दो Vectors नहीं यार, पहले दो का क्रॉस हो रहा है ना, देखो स्क्रीन पे देखो, पहले दो का क्रॉस हो रहा है, फिर जो आंसर आया उसका इससे डॉट हो रहा है।
और पहले डॉट
अगर पहले डॉट हो जाता तो वो स्केलर क्वांटिटी निकल के आती, और स्केलर इंटू Vector क्या हो जाता, एक Vector हो जाता। तो आप ऐसा कहना चाह रहे हो कि ए मतलब ऐसे होता A dot B cross cross C हाँ तो वो एक Vector क्वांटिटी निकल के आती, बिल्कुल सही। ठीक है? बट Vector Triple Product ये नहीं होता। Vector Triple Product ये होता है जो अभी हमारे कोर्स में है भी नहीं, जो हम इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। ओके अभी अपन Scalar Triple Product की बात करें। ओके यहाँ तक क्लियर है सभी को राइट सभी को क्लियर है यहाँ तक? ओके अब मुझे एक चीज़ बताना आप। चलो यहाँ तक तो क्लियर है ना? आगे चलते हैं। सीक्वेंस में ही समझते हैं। अगर इसको मैं Cartesian Form में लिखूं, यानी कि अगर मेरे को Vectors नहीं गिवन है तीन, मेरे को तीन पॉइंट्स गिवन है, जिसके कोऑर्डिनेट्स गिवन होंगे x one y one z one x two y two z two या x three y three z three जैसे यहाँ पे ले लिया इन्होंने a one a two a three b one b two b three and c one c two c three अब मैंने कहा कि ये जो तीन पॉइंट्स है ना स्पेस में, इनके कुछ भी पोजीशन Vectors होंगे ना, उन पोजीशन Vectors का Scalar Triple Product निकाल के बताओ। यानी आपको वही चीज़ Cartesian Form में अप्लाई करनी हो तो कैसे होगी? ऐसे हो जाएगी। पहले बी क्रॉस सी निकालेंगे, ध्यान से सुनना। पहले हम क्या निकालेंगे? बी क्रॉस सी क्योंकि ऑब्वियसली आपको dot and scale dot and cross करना है तो ज़्यादा जो डिफ़िकल्ट पार्ट है वो क्रॉस है। तो हम पहले क्रॉस निकालेंगे डॉट में तो क्या है, बस प्रोडक्ट करके सम करना होता है। तो पहले सपोज़ करो मैंने बी क्रॉस सी निकाला तो बी Vector के जो स्केलर कंपोनेंट्स हैं वो ये हैं, लगा दिए। सी Vector के ये हैं, लगा दिए। पहले स्क्रीन पे देखो और समझो केवल। बी Vector के स्केलर कंपोनेंट्स ये हैं एंड सी Vector के स्केलर कंपोनेंट्स ये हैं। फिर हमने इसका डिटर्मिनेंट निकालना शुरू किया लाइक दिस तो B T B two C three minus C two B three into I cap हो गया। फिर हम क्या करते थे? जे कैप के आगे माइनस लगाते थे हम, वैसे तो जनरली, लेकिन देखो यहाँ पे प्लस लगाया। तो बात एक ही है, देखो, अगर अपन माइनस जे कैप लगाए तो क्या करना होगा? इसको इसको छुपाया। B one C three minus C one B three. अब सपोज़ करो मैं यहाँ पे प्लस कर दूँ तो अंदर माइनस आ जाएगा तो ये दोनों एक्सचेंज हो जाएँगे? हो जाएँगे? तो देखो बी थ्री सी वन पहले है और सी थ्री बी वन बाद में। तो दोनों में से कोई भी तरीका आप यूज़ कर सकते हो। इन्होंने प्लस इसलिए लिखा है ताकि वो याद हो जाए, है ना? चाहो तो आप वो डिटर्मिनेंट निकालने का ओरिजिनल तरीका भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है तो इस तरीके से बी क्रॉस सी आ जाएगा। बी क्रॉस सी निकलने में कोई भी दिक्कत नहीं है किसी को भी। अच्छा जी, अब इस बी क्रॉस सी का क्या करना है? डॉट प्रोडक्ट करना है किससे? Vector ए से। ध्यान से सुनिएगा, जब मैं A dot B cross C करूँगा, जब मैं A dot B cross C करूँगा तो Vector ए का आई कैप वाला कंपोनेंट ये है, Vector बी क्रॉस सी का आई कैप वाला कंपोनेंट ये है, ऊपर से देखा था मैंने अभी। उन दोनों का प्रोडक्ट Vector ए का जे कैप का कंपोनेंट ये है, उसके तो A one A two A three है ना, और इसके बी क्रॉस सी के हमने अभी निकाल के देखे थे, ठीक है। और Vector सी का, ओ सॉरी, Vector ए का ही के कैप वाला कंपोनेंट ये है, और Vector बी क्रॉस सी का के कैप वाला कंपोनेंट ये है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट हो गया, इन दोनों का प्रोडक्ट हो गया, इन दोनों का प्रोडक्ट, और लास्ट में क्या कर देते हैं सम। डॉट प्रोडक्ट यही तो होता है, कॉरेस्पॉन्डिंग कंपोनेंट्स के प्रोडक्ट का सम। ये आ गया आंसर। अब आप खुद सोचो, ये आ गया ना सम। अब आप खुद सोचो, इस डिटर्मिनेंट में अगर आई कैप, जे कैप और के कैप की जगह मैं ए वन, ए टू और ए थ्री रखता, तो इस डिटर्मिनेंट का आंसर अगर I cap, J cap, K cap नहीं रखते, वो रखते तो यही आता, आता नहीं आता? A one into this, B A two into this, A three into this आता ना। तो वो लोग ऐसे कह रहे हैं कि दो बार करने की जगह आप एक ही बार ऐसे अरेंज कर लो, डिटर्मिनेंट निकाल लो, यही Scalar Triple Product है। भाई पहले बी क्रॉस सी निकाल रहे हो और फिर Vector ए से मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो बी क्रॉस सी में आई कैप का कंपोनेंट और Vector ए में आई कैप का कंपोनेंट को मल्टीप्लाई कर रहे हो। तो अगर आप डिटर्मिनेंट अरेंज ही ऐसे करो कि I cap, J cap, K cap की जगह simply A one, A two, A three कर लो, तो भी तो फाइनल आंसर वही आ रहा है। अभी इसका फाइनल आंसर क्या आएगा? A one into this into this, यही आएगा, और उधर भी आंसर यही आ रहा है। चेक करो, ऊपर चेक करो, A one into A one into this into this, यही आ रहा है ना। समझ आया तनिषा? समझ आया? तो मतलब ये लोग कह रहे हैं कि Scalar Triple Product में आपको कुछ नहीं करना, तीन Vectors है ना, उनको बस डिटर्मिनेंट थ्री बाय थ्री की बना के डिटर्मिनेंट सॉल्व कर लो, वही आपका Scalar Triple Product है। और उसका आंसर ऑब्वियसली एक स्केलर निकल के आएगा, क्योंकि ये नौ नंबर्स हो गए जो डिटर्मिनेंट में थ्री बाय थ्री में अरेंज्ड है। यहाँ तक कोई डाउट किसी को? चलो अब आप थोड़ा सा स्पीड में अपने अपने लैंग्वेज में जितना लिख सको।
ये ऐसा कुछ तो पहले भी करा था।
हाँ किया था, चलो यहाँ से लिखो।
हो गया यहाँ तक? चलो A dot B cross C करेंगे तो ये हो जाएगा। और वो चीज फाइनली इस थ्री बाय थ्री के मैट्रिक्स के बराबर होगी। हो गया नोट यहाँ तक? ठीक है। This is the simplest form of the scalar triple product of the three vectors, vector A, vector B and vector C. This is the simplest form. अपन ने पूरा उसको सिंपल बना दिया। ठीक है, तो Scalar Triple Product क्लियर है सभी को? बोलो। ठीक है, एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैंने आपको कहा कि Vector ए है three i cap plus four j cap plus five k cap. Vector B है, vector बी है five i cap minus j cap plus two k cap. और अगर vector सी है, क्योंकि इसके क्वेश्चंस किए नहीं ना कोर्स में हमने था ही नहीं, तो एक बार एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। Let us say i cap plus j cap and minus k cap. मैंने कहा इन तीन Vectors का Scalar Triple Product करके बताएँ, तो आपको कुछ नहीं करना। भाई लिखने के लिए क्या करोगे आप, लिखने के लिए आप ये कर रहे हो, A dot B cross C कर रहे हो, लिखने के लिए आप ये कर रहे हो लिखने के लिए। बट एक्चुअली आप क्या कर रहे हो, एक्चुअली आप थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स में ऊपर ए बी सी नोट करोगे तो three four five five minus one two and one one minus, इसकी वैल्यू इसके बराबर होगी। यही Scalar Triple Product है जो नीचे किया डिटरमिनेंट। थ्री बाय थ्री का डिटरमिनेंट सॉल्व करोगे तो एक स्केलर क्वांटिटी निकल के आ जाएगी। समझ आया? ठीक है ना। तो कहने का मतलब यह है कि एक थ्री बाई थ्री के मैट्रिक्स में, एक थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स में ऊपर वाले का नीचे के दो के क्रॉस प्रोडक्ट से डॉट प्रोडक्ट होता है। ये डॉट है, इनके बीच में क्रॉस। कहने का मतलब ये है ना भाई, वहाँ से हम ये थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स में सोच रहे हैं तो अब थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स से वहाँ भी सोचें, ठीक है ना। समझ में आया, क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक डालिए, Coplanarity. Coplanarity of two और मोर Vectors और लाइंस। नेक्स्ट हेडिंग डालिए, नेक्स्ट पेज से डाल लो, क्या नाम है, Pragati. Coplanarity of two और मोर लाइंस और Vectors, ठीक है, लिख लिया, ठीक है। तो देखो कोप्लानैरिटी का मतलब समझे पहले, what do you understand by coplanarity. को मतलब होता है साथ में, और प्लेन मतलब प्लेन, साथ में एक ही प्लेन पर, साथ में एक ही प्लेन पर। तो हम कैसे चेक करेंगे कि एक प्लेन है, सपोज करो एक प्लेन है, सपोज करो लाइक this, तो इस प्लेन पे तीन Vectors लाई कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। कोई भी तीन Vectors दे दिए मैंने, उसकी कंपोनेंट फॉर्म दे दी, तो हम कैसे चेक करेंगे कि वो तीनों के तीनों एक ही प्लेन पे लाई करते हैं या नहीं करते हैं। बात करें सर दो Vectors हो तो, तो ये बात मैं पहले ही बता चुका हूं, फिर से रिपीट कर रहा हूं कि स्पेस में कहीं भी दो Vectors हो वो हमेशा सेम प्लेन से लाई कर सकते हैं, हमेशा। दो प्लेन, दो Vector से या दो लाइन से, दो Vector कह लूं या दो लाइन कह लूं, एक कॉमन प्लेन बनाया जा सकता है, तो वो तो हमेशा Co-Planar होंगे।
वो तो हमेशा Co-Planar होंगे, लेकिन तीन में हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। तो चेक कैसे करेंगे? Vectors में भी पहले बताएँगे, पहले Vectors में बताएँगे कि Vectors में कैसे चेक करेंगे और फिर लाइंस में बताएँगे, क्योंकि Vectors और लाइंस में ज़्यादा डिफरेंस है नहीं, बस एक पॉइंट का डिफरेंस आ जाता है कि लाइन एक पॉइंट से पास होती हुई जाती है उसकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, और Vector में केवल डायरेक्शन होती है। लाइन में डायरेक्शन भी होती है और एक पॉइंट भी होता है, बस यही तो डिफरेंस है। तो Vector से स्टार्ट करेंगे तो लाइन भी समझ में आएगी। तो इसकी भी सब हेडिंग लिखो कि Coplanarity ऑफ सबसे पहले Three Vectors की देखेंगे और फिर Three Lines की देखेंगे। Coplanarity of Three Vectors.
Directed line segment से Vector बनाना तो वो सही है सही
देखो लाइन सेगमेंट की जब अपन बात करते हैं ना, तो उसकी दो डायरेक्शंस अपन मार्क कर सकते हैं, इधर और उधर, जबकि Vector की एक ही डायरेक्शन होती है। ये डिफरेंस है। लाइन या लाइन सेगमेंट की हमेशा दो डायरेक्शन होती है। देखो लाइन सेगमेंट तो लाइन का एक पार्ट है, आप लाइन कंसीडर करो, line has two directions, vector has one direction, और उस लाइन में से एक पार्ट काट लिया जिसका फिक्स मैग्नीट्यूड है, वो लाइन सेगमेंट है। तो अगर मैं उसको पार्ट को नहीं काटूं तो उसकी दो डायरेक्शन थी ना पहले तो,
तो डायरेक्शन का Plane से क्या होगा?
बिल्कुल इफेक्ट होगा बेटा, स्पेस के अंदर डायरेक्शन का इफेक्ट होगा ही होगा ना, स्पेस के अंदर डायरेक्शन का इफेक्ट होगा ही होगा ना। Plane भी किस झुकाव पे है, कि क्या Plane की क्या डायरेक्शन है, उसके साथ फिर Vector की क्या डायरेक्शन है। ठीक है, चलो लिखो एक बार, Coplanarity of Three Vectors. तो कोई भी तीन Vectors ले लिया मैंने, let vector A B and C be three vectors lying on a same plane. एक बार के लिए मैं मा-, मैं मान लेता हूँ कि ये एक सेम Plane पे लाई कर रहे हैं, ठीक है ना, यहीं से चेक करेंगे कि लाई करते हैं कि नहीं करते हैं। एक बार मैं मान लेता हूँ कि वो लाई कर रहे हैं, ठीक है, कर रहे हैं। अब ध्यान से सुनिएगा बच्चों, पहले मैं सिंपल लैंग्वेज में सिखा देता हूँ। Let us से जो स्क्रीन दिख रही है ये सेम Plane है, ये एक Plane है, ये जो स्क्रीन दिख रही है एक Plane है, इस पे तीन Vector लाई कर रहे हैं, vector A, vector B, vector C, कहीं पर भी है। सपोज करो Vector ए ये है, Vector बी मान लो ये है, और Vector सी मान लो ये है, या थोड़ी सी इसकी भी डायरेक्शन ऐसे कर लो, चलो Vector सी मान लो ये है। ये तीन Vectors हैं। अब अगर ये सेम Plane पे लाई कर रहे हैं तो can we establish a relationship between these three vectors, वो अपने को चेक करना है। तो फिर हम उससे एक नतीजे पे पहुँचेंगे कि जब जब वो रिलेशनशिप स्टेब्लिश होगी तो ये सेम Plane पे लाई करेंगे। अब ये सेम Plane पे लाई कर रहे हैं तो let's establish a relationship between them. हम क्या करेंगे, इसमें से बी क्रॉस सी करेंगे। क्या करेंगे, बी क्रॉस सी। आप किसी भी दो Vectors का क्रॉस करेंगे, है ना, तो कॉन्सेप्ट के अंदर हमने बी क्रॉस सी कर लिया। अब क्योंकि ये फ्री Vectors हैं, क्योंकि ये क्या है, तो सी को इधर बुला लो या बी को उधर ले जाओ। सपोज करो इसको मैं पैरेलल डिस्प्लेस करके यहाँ कर लूँ, ये सी Vector भी थोड़ा सा ऐसा ही बनाऊँ जैसे इसकी डायरेक्शन थोड़ी सी ऐसी हो। Let us से ये सी Vector ऐसे ही था, ऐसे था ना, तो इसको मैं पैरेलली डिस्प्लेस करके यहाँ ले आया तो ये ऐसा हो गया, ऐसा हो गया।
अब बी क्रॉस सी क्या होता है बताओ? क्रॉस प्रोडक्ट पढ़ के आए हो ना? बी क्रॉस सी एक ऐसा तीसरा Vector होगा जो इस Plane के परपेंडिकुलर होगा। इन दोनों के Vector के परपेंडिकुलर होगा। बी के भी परपेंडिकुलर होगा और यानी इस Plane से बाहर आता हुआ एक Vector. ऐसे ही ऐसे ही सीखा था कि कुछ इस तरह का Vector होगा। इमेजिन नहीं हो कर पाते हैं अपन वैसे, पर ये इस Plane के भी बाहर आ रहा है है ना? ये इससे भी परपेंडिकुलर होगा और ये इससे भी परपेंडिकुलर, ऐसा एक Vector होगा। अब जो ये नया Vector निकला है बी क्रॉस सी, ये जो नया Vector निकला है बी क्रॉस सी जो इस Plane से बाहर आ रहा है, वो इस Plane से परपेंडिकुलर है। That means वो इस Plane से लाया होने वाले हर एक Vector से परपेंडिकुलर है, तो इस Plane पे ए Vector लाया कर रहा है, तो ये इससे परपेंडिकुलर होगा किससे? That means vector A से परपेंडिकुलर होगा vector B cross C, yes और नो? और अगर दो Vectors परपेंडिकुलर होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो होता है।
ज़ीरो
That means A dot B cross C zero होगा। अरे ये तो Scalar Triple Product है, तो यहाँ से रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो गया कि तीन Vectors का Scalar Product जब जब ज़ीरो होगा तब तब वो सेम Plane पे लाया करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। मतलब वो डिटरमिनेंट निकाली ना अपन ने three by three, in case उसका आंसर ज़ीरो आ गया, that means वो तीनों Vector सेम Plane पे लाया कर रहे हैं, और ज़ीरो नहीं आया कुछ और आया, that means they are not coplanar. समझ आया?
तो अपन ने पहले अज्यूम कर लिया उसके फॉर्मूला
अपन ने पहले अज्यूम कर लिया कि ये तीन सेम Plane पे लाया कर रहे हैं, उससे ये रिलेशनशिप निकल के आया कि A dot B cross C zero हो रहा है। इसका मतलब है जब जब A dot B cross C zero होगा that means इनको सेम Plane पे लाया करना पड़ेगा। और A dot B cross C क्या होता है? सिंपल लैंग्वेज में याद करो, Scalar Triple Product. तीन Vectors का Scalar Triple Product ज़ीरो चाहिए अगर Co-Planar करना है तो तीनों। हाँ बोलो,
सर अगर ये सेम Plane पे नहीं होते तो अपन इनको डिस्प्ले नहीं कर पाते ना।
अगर ये सेम Plane पर नहीं होते इन केस, तो ये बी क्रॉस सी जो Vector होता परपेंडिकुलर होता, उस परपेंडिकुलर Vector और उस Vector ए में कोई भी एंगल हो सकता था, और कोई भी एंगल हो सकता था तो उनका डॉट प्रोडक्ट में ज़ीरो नहीं लिख पाता। भाई उनके बीच में 90 डिग्री का एंगल चाहिए, उनके बीच में क्या चाहिए, तो फिर वो रिलेशन तो कुछ भी हो सकता है। 60 डिग्री का एक अलग रिलेशन, 61 डिग्री का एक अलग रिलेशन, 62 डिग्री का अलग अलग रिलेशन। भाई अगर ये दोनों तीनों सेम Plane पे लाया करेंगे तो किसी भी दो का क्रॉस प्रोडक्ट तीसरे के साथ डॉट प्रोडक्ट बनाएगा और ज़ीरो लाएगा, क्योंकि वो उसका परपेंडिकुलर। ठीक है, क्लियर है?
हाँ और ये जो परपेंडिकुलर Vector है इसी को ए Vector मानते हैं।
हाँ, इसी को नहीं नहीं, ये जो परपेंडिकुलर Vector आए तो बी क्रॉस सी है, ये तो कोई तीसरा Vector है, Vector एन मानते थे, याद करो उसको, ये Vector एन है।
ए Vector मानते हैं।
अब इस Vector एन, ये Vector एन जो है ना बेटा, ये Vector एन इधर देखो, ये स्क्रीन से बाहर आता हुआ Vector है, Plane पे नहीं है ये, इस Plane से परपेंडिकुलर एक Vector है। इस टीवी से से बाहर आ रही है, मान लो टीवी से कोई एक तीर बाहर आ रहा है तो वो इस टीवी से परपेंडिकुलर होगा, होगा। अब टीवी से परपेंडिकुलर होगा तो टीवी पे बनी हुई हर एक लाइन से परपेंडिकुलर होगा, तो टीवी पे वो Vector ए वाली लाइन भी बनी हुई है, तो उस Vector ए से भी वो परपेंडिकुलर होगा। अब जो दो Vector परपेंडिकुलर होते हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाता है? ज़ीरो। तो यानी कि Vector ए और ये जो ये टीवी से बाहर Vector आ रहा है, इनका डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो हो गया। समझ आया? तो ये एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो गया। ठीक है? इन शॉर्ट आपको कभी भी चेक करवाए कि तीन Vectors Co-Planar है या नहीं है, आप सीधे सीधे उनका क्या निकालेंगे? Scalar triple product. And in case वो Scalar Triple Product ज़ीरो आ गया तो you will come to the conclusion कि हाँ ये Co-Planar है। चलो लिखो, कहाँ तक लिख लिया था? हम्म, लिखो। A, B and C be three vectors lying on the same plane. Now B cross C will be a vector which is perpendicular to the plane containing the three vectors. B cross C एक ऐसा Vector होगा जो उस Plane से ही परपेंडिकुलर होगा जिसमें B cross C है, जिसमें B और C है, सॉरी, जिसमें B और C है, उस Plane से परपेंडिकुलर होगा। तो उस Plane पे लाया होने वाले हर एक Vector से भी वो परपेंडिकुलर होगा। तो उस Plane पर ही तो Vector ए लाया कर रहा है। That means B cross C जो है इस Vector ए से भी क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर हो जाएगा। एंड एक बार अगर ये दोनों Vectors परपेंडिकुलर हो गए, ये डॉट यहाँ पे नहीं लगा हुआ, तो इनका जो डॉट प्रोडक्ट है वो हो जाएगा zero. A dot B cross C equal to हो जाएगा जीरो। अब सपोज करो आपको Scalar Triple Product नहीं पता होता तो आप इस लाइन को रटते हैं कि A dot B cross C zero होना चाहिए, राइट। अब आपको पता है कि A dot B cross C in short Scalar Triple Product होता है, तो आप ऐसे याद रखोगे कि Scalar Triple Product ज़ीरो होना चाहिए। तो फायदा हुआ ना Scalar Triple Product को समझने का, यहाँ पे भी फायदा हुआ और आगे तो पढ़ना ही है, आगे तो पढ़ना ही है कॉलेज लेवल पे, तो, तो क्यों ना अभी पढ़ लें, ठीक है। तो एक प्यारी सी लाइन लिखी हुई है नीचे, that is, that is the three vectors vector A, vector B and vector C are coplanar if and only if. If and only if का मतलब क्या होता है? एक तो लिखते हैं केवल इफ और एक लिखते हैं if and only. If and only if मतलब जब ये काम होगा तभी वो काम होगा, अदरवाइज वो काम नहीं हो सकता। और इफ लिखने का मतलब ये होता है कि ये काम होगा तो वो काम होगा, कुछ और काम की वजह से भी वो काम हो सकता है, मतलब वो उसका एक रीजन है और इसका ये एकमात्र रीजन है, ये फर्क होता है। और इफ एंड ओनली इफ को मैथ्स में ऐसे भी लिखते हैं, अगर आप जानते हो तो I double F. I double F का मतलब ये होता है इफ एंड ओनली। तो if and only if the scalar product of these three vectors is zero, अगर तीनों का Scalar Triple Product ज़ीरो है then only they will be said as coplanar, otherwise they will not be called as coplanar.
ठीक है, चलें आगे।
तीनों एक्सिस होती है एक्स वाई जेड जो वो मेन Plane पे होती है।
उनसे तीन अलग अलग Plane बनते हैं। जैसे लेटेस्ट से ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस जेड एक्सिस से ये दीवार बन रही है, एक्स जेड Plane बोलेंगे इसको। वाई एक्सिस जेड एक्सिस से ये दीवार बन रही है, इसको वाई जेड Plane बोलेंगे। और एक्स एक्सिस वाई एक्सिस से फ्लोर बन रहा है, इसको एक्स वाई Plane बोलेंगे। कंसीडर ए क्यूबॉइड, तो क्यूबॉइड में जो छह फेसेस होते हैं ना, वो छह प्लेन्स हैं एक तरीके के, और ऑपोजिट प्लेन्स बराबर हैं, जैसे जितना ये है उतना ही वो है, ठीक है ना। तो वो एक Plane पे लाई नहीं करेंगे, वो तो खुद एक Plane है। X axis and Y axis से बनने वाला एक खुद एक अलग Plane है, एक्स वाई Plane, ठीक है। अब इन प्लेन्स, ये तो स्टैंडर्ड प्लेन्स हैं, ये तो एक तरीके से कोऑर्डिनेट प्लेन्स हैं, इनको क्या कहेंगे, कोऑर्डिनेट प्लेन्स। इनके बीच में करोड़ों अरबों पता नहीं कितने प्लेन्स हैं जो यूँ ही स्पेस में लटक रहे हैं, इनविजिबल। जैसे एक ये Plane हो गया, एक ये Plane हो गया, एक ये Plane हो गया। जैसे सपोज करो एक Plane उड़ता है, हवाई जहाज, तो वो जिस डायरेक्शन मतलब जहाँ से उड़ता हुआ जा रहा है वो एक Plane से ही तो उड़ता हुआ जा रहा है, मतलब वो जहाँ से उड़ता हुआ जा रहा है वो भी तो एक Plane ही है, वो जो उसका जो रास्ता है वो रास्ता भी तो एक Plane ही है। इनफाइनाइट प्लेन्स है इस स्पेस में, है ना। इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, इनफाइनाइट लाइंस हैं, इनफाइनाइट Vectors हैं, इनफाइनाइट प्लेन्स हैं, ठीक है। स्पेस एक ही है, लेकिन इनफाइनाइट स्पेस नहीं है, क्योंकि फिर वो फोर डी में जाना पड़ता, और वो स्पेस की जो हम क्या कहते हैं एक्सेस है, एक्सेस मतलब उसकी जो पहुँच है वो इनफाइनाइट है, बट वो स्पेस तो एक ही है, है ना, जिसको शास्त्रों में कहा गया ब्रह्म, ब्रह्मांड या ब्रह्म भी कहा गया है ना, वो, वो स्पेस है, वो भ्रम होता है, वो भ्रम होता है।
इनफाइनाइट। हम तो डर ही नहीं
इल्यूजन्स मीन्स भ्रम, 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 and I am talking about Brahm, इस तरीके से कुछ बनता है ब्रह्म, हाँ, ठीक है चलो।
अब वो डायरेक्टली चलता है हिंदी वीक है
अब Two Lines की बात करते हैं बच्चों। तो देखो तीन Vectors की बात करिए तो तीन Vectors के बाद दो लाइन Co-Planar है या नहीं, इसकी बात करूँगा। तो किसी भी लाइन की इक्वेशन कैसे लिखते हैं अपन, जैसे दो लाइन ले ली मैंने L1 and L2, तो L1 की इक्वेशन लिख ली मैंने vector A1 plus lambda times vector B1, और Vector L2 जो है उसकी इक्वेशन लिख ली मैंने vector R equal to A2 plus mu times B2। अब यहाँ पे A1 और A2 तो वो Vectors हैं जो कि, अ, उस पॉइंट के पोजीशन Vectors हैं जो इन, इन दोनों लाइंस पे लाई कर रहे हैं। भाई एक कोई पॉइंट है जो इस लाइन पे लाई कर रहा है उसका पोजीशन Vector ये है, एक दूसरा पॉइंट है जो इस लाइन पे लाई कर रहा है उसका पोजीशन Vector ये है। और B1 and B2 जो है वो डायरेक्शन बताते हैं लाइंस की, मतलब ये लाइन इस B1 Vector के पैरेलल है, यानी B1 की डायरेक्शन और इस लाइन की डायरेक्शन एक ही है, और ये जो B2 है वो दूसरी वाली लाइन की डायरेक्शन बता रही है। इस तरीके से अपन लाइन की इक्वेशन लिखते थे, याद है नहीं तो सेकंड एक्सरसाइज में करके हैं। अब सुनिए, अब कोप्लेनरिटी बनाने के, बताने के लिए, स्टैब्लिश करने के लिए तीन Vectors चाहिए। कितने Vectors चाहिए? तो एक Vector तो इसका डायरेक्शन Vector, एक Vector इसका डायरेक्शन Vector, तीसरा कहाँ से लाएँ? तो तीसरा ही एक पॉइंट से एक पॉइंट मिलाएगा तो एक Vector ये भी बन जाएगा। पॉइंट से पॉइंट मिलाओगे तो Vector ज्वाइनिंग टू पॉइंट से एक Vector वो भी बन जाएगा। अब आप खुद सोचो, let us से इधर आओ, सपोज करो एक लाइन ये, एक लाइन ये, ये दोनों लाइन Co-Planar कब होगी? जब इसका डायरेक्शन Vector, जब इस लाइन का डायरेक्शन Vector, और क्योंकि ये दोनों लाइन Co-Planar हैं तो ये दोनों लाइन जिस पॉइंट से पास हो रही थी ए वन और ए टू, वो पॉइंट भी इस Plane पर ही है, तो उस पॉइंट से पॉइंट मिलाने वाला तीसरा Vector, वो तीन Vector इस Plane पे होंगे, तभी वो दोनों लाइन्स इस Plane पे होंगी। एक बार फिर से बताएँ, let us से देखो ये एक Plane है, let us से ये एक लाइन है, let us से दूसरी लाइन है। अब ये दो लाइन, हाँ ये दो, ये गिर जाएगा तो मुसीबत हो जाएगी, ये गिर जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ देखो let us से ये एक लाइन है, let us से दूसरी लाइन है, तो इसका डायरेक्शन Vector सपोज करो ये Vector इस डायरेक्शन में जा रहा है तो डायरेक्शन Vector इसका ये हो गया, इस लाइन का, इस लाइन का डायरेक्शन Vector मान लो ये हो गया, तो ये दो Vector तो इस Plane पर होंगे होंगे, एक तीसरा Vector और चाहिए। तो लाइन अगर मैं बात कर रहा हूँ तो लाइन का पॉइंट भी बताऊँगा किस पॉइंट से पास कर रहा है। तो सपोज करो लाइन इस पॉइंट से पास कर रही है और ये वाली लाइन इस पॉइंट से पास कर रही है, तो ये दोनों पॉइंट भी इसी Plane पर हैं, तो इस पॉइंट से पॉइंट मिलाता हुआ ये तीसरा Vector भी बन जाएगा। तो तीन Vector हो गए ना, और तीन Vector में स्टेब्लिश करना मुझे आता है, तीन Vector का मुझे चेक करना आता है, इनका Scalar Triple Product ही तो चेक करना है। अगर वो जीरो है तो ये दोनों लाइंस Co-Planar होंगी, अदरवाइज नहीं होंगी।
तो सर फिर वही तो डिफरेंस क्या आया? अपन लास्ट में भी Scalar Triple Product ही देख रहे हैं।
हाँ वही
लेकिन वहाँ पे तीन Vectors क्लियर कट गिवन है, यहाँ पे लाइंस गिवन है, तो लाइंस में से तीन Vector पैदा कर रहा हूँ मैं, एक इसका डायरेक्शन Vector ले लिया, एक इसका डायरेक्शन Vector ले लिया, और एक इसके पॉइंट और इसको पॉइंट को मिलाकर Vector ज्वाइनिंग टू पॉइंट से तीसरा Vector ले लिया।
लाइन से ये Vector बनाया।
एक ए टू माइनस ए वन।
एक A two minus A one बनेगा या A one minus A two बनेगा, कोई सा भी ले लो। समझ में आई बात? एक Vector कौन सा बनेगा, ए टू माइनस एक Vector ज्वाइनिंग टू पॉइंट, और एक बी वन और बी टू है इसे, समझे? ये लो। हम्म, तो लिखो, let the two lines be, let the two lines be L1 and L2, जिनकी इक्वेशंस ये गिवन है, Vector इक्वेशंस, Vector इक्वेशंस लिख ली। फिर ये कहता है कि if the two lines L1 and L2 are Co-Planar then फिर क्या होगा, अगर ये दोनों Co-Planar हैं तो B1, B2 and A2 minus A1 जो Vector बना वो भी Co-Planar होंगे, तीनों Vectors Co-Planar होंगे। B1 तो इसका डायरेक्शन Vector पहली वाली लाइन का, B2 इसका डायरेक्शन Vector, और पॉइंट से पॉइंट मिलाने वाला ये जो तीसरा Vector बना, ये तीनों Vectors भी Co-Planar होंगे अगर ये दोनों लाइंस Co-Planar हैं तो। तो let us establish scalar triple product वाला relationship between these three vectors, और उसको कर देंगे अपन जीरो, ठीक है, उसको कर देंगे।
ये ए टू ए वन आया वो तो समझ आ गया, ए टू माइनस पर माइनस कैसे आया इसके बीच?
हाँ बेटा दो पॉइंट के बीच का Vector बनाते हैं तो उसके कोऑर्डिनेट्स में से इसका कोऑर्डिनेट माइनस करते हैं ना। फ्लैशबैक में जाओ, vector joining two points, vector joining two points, okay. और A two minus A one नहीं हो सकता, A one minus A two भी हो सकता है, दोनों में से कुछ भी ले सकते हो आप। चाहो तो आप A two minus A one ना लेके A one minus A two भी ले सकते हो और उसका भी Scalar Triple Product चेक कर सकते हो, वो भी जीरो आएगा। अगर A two minus A one का आ रहा है तो A one minus A two का भी आएगा, ठीक है ना। ओके, चलते हैं आगे। हाँ लिखो, ठीक है। So the scalar triple product of these three vectors will be equal to zero. इन तीन Vectors का Scalar Triple Product zero होगा बच्चों। कौन से तीन Vector? एक Vector तो Vector ज्वाइनिंग टू पॉइंट से बना, एक पहली लाइन का डायरेक्शन Vector और एक दूसरी लाइन का डायरेक्शन Vector. और Scalar Triple Product को अरेंज कैसे करते हैं? पहला Vector डॉट, दूसरा Vector क्रॉस, तीसरा Vector, तो इस तरीके से अरेंज हो जाएगा। अब इसको जब अपन Cartesian Form में अरेंज करेंगे तो A two minus A one को तो मैं लिख दूँगा, अच्छा इसको पूरा कन्वर्ट करके बताया, चलो यहाँ तक लिखो एक बार। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग में टाइम लगता है इस चैप्टर में भाई, questions are very easy but concept building क्यों नेसेसरी है? क्योंकि क्वेश्चन डिफरेंट आएगा तो फिर आपको ये कॉन्सेप्ट ही हेल्प करेगा उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। और एक प्रॉब्लम और होती है इस चैप्टर के एंड में आते आते कि फॉर्मूले इतने सारे हो जाते हैं याद नहीं होते, तो वो याद कब होंगे? जब कॉन्सेप्ट बिल्डिंग करिए तो, अदरवाइज वो याद नहीं होंगे। ठीक है, ठीक है जी, चलो नेक्स्ट चलें। अब Cartesian Form बनाते हैं इसकी। तो तीन, अ, Vectors हैं मेरे पास, मतलब दो लाइंस है मेरे पास शुरुआत में, L one and L two. तो एल वन की Cartesian Form ये मान लेता हूँ, पहले तो Vector Form मानी थी, अभी क्या मान लेता हूँ मैं? Cartesian Form। तो X one Y one Z one तो वो पॉइंट है जिससे वो पास कर रहा है, और A one B one C one इस लाइन के डायरेक्शन रेशियोज हैं। तो लाइन की इक्वेशन ऐसे बनाते थे अपन, x minus X one by A one, Y minus Y one by B one Z. और सिमिलरली एल टू की बना लेंगे, एल टू का पॉइंट मान लेंगे X two Y two Z two और उसके डायरेक्शन रेशियोज मान लेंगे A two B two C two. लिखो, लिख लिया?
ठीक है, हो गया। अब इस लाइन की बात करें तो इस लाइन का पॉइंट कौन सा मानेंगे अपन? X one Y one Z one, और डायरेक्शन रेशियोज क्या मानेंगे? ये तीन। तो जब अपन Scalar Triple Product करेंगे तो तीन रोज में अपन तीनों Vectors को ही तो अरेंज करेंगे। तो पहला Vector क्या हो जाएगा? X two minus x one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, पहली रो में। दूसरी रो में इसके direction ratios A one B one C one, और तीसरी रो में इसके direction ratios A two B two C two, और इक्वल टू क्या कर देंगे? जीरो, क्योंकि Scalar Triple Product zero होना चाहिए अगर लाइंस को Co-Planar होना है तो। तो मैं क्या कर दूँगा, now the two lines L one and L two are coplanar if ये रिलेशनशिप स्टेब्लिश हो जाए तो, दैट इज इट।
मेरे को डिस्कस करना है।
इसके ऊपर वाला, ठीक है, Two lines L one and L two are coplanar if ये रिलेशनशिप स्टेब्लिश हो जाए तो। जहाँ पे x one Y one Z one तो वो पॉइंट है जहाँ से एल वन पास हो रही है, x two Y two Z two वो पॉइंट है जहाँ से एल टू पास हो रही है, A one B one C one L one के डायरेक्शन रेशियोज हैं और A two B two C two L two के डायरेक्शन रेशियोज हैं। ये अरेंजमेंट करके अगर जीरो बनता है that means the lines are coplanar, otherwise they are not. Fine, यहाँ तक ओके। एक छोटा सा एग्जाम्पल बनता है, नहीं तो फिर चीजें भूलने लगोगे आप लोग। मतलब सॉल्व नहीं करें, बस एक बार स्टेब्लिश कर लें। सपोज करो लाइन एल वन की इक्वेशन मैं देता हूं आपको, vector R equal to three I cap plus two J cap minus K cap plus lambda times four I cap minus K cap, that's it. ये लाइन एल वन है। लाइन एल टू की इक्वेशन देता हूं मैं आपको, vector R equal to I cap minus J cap plus five K cap plus mu times, क्योंकि दो लाइन है तो लैम्डा को भी म्यू करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा आपको, है ना। और यहाँ पे ले लो आप, अ, seven I cap minus three J cap plus two K cap. आप कैसे पता लगाएँगे कि line L one and line L two coplanar है या नहीं है? क्या करोगे? एग्जाम में क्वेश्चन आ गया मान लो, क्या करोगे?
One minus
पहले तो हम क्या करेंगे, थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट अरेंज करेंगे, राइट। पहली वाली रो में क्या करेंगे, point minus point, x two minus x one, Y two minus Y one, Z two minus, तो one minus three minus two, minus one minus two minus three, five minus minus one six, और फिर दूसरी तीसरी लाइन, लाइन में इसके डायरेक्शन रेशियोज लिख देंगे। तो इसके डायरेक्शन रेशियोज क्या है, फोर, जे कैप है नहीं तो जीरो, और के कैप क्या, क्या, क्या हो जाएगा, माइनस वन। इसका seven minus three plus two. इसको सॉल्व करेंगे, डिटर्मिनेंट सॉल्व करना आता है। अगर ये जीरो के इक्वल है तो ये line L one L two coplanar है, और अगर नहीं है जीरो के इक्वल तो ये Co-Planar नहीं। कर लोगे?
कर लोगे ना? क्वेश्चन आता है कि फाइंड करो कि ये कोप्लेनर है या नहीं। अदरवाइज़ एक बार, कई बार ऐसे भी कहता है कि कोप्लेनर तो खुद दे देता है और एक मिसिंग क्वांटिटी मान लेता है। कैसे? सपोज़ करो यहाँ मैं लिख दूँ के जे कैप के तो नहीं लिखूँगा नहीं क्योंकि के तो यूज़ हो जाता है। एक्स ले लो, चलो। एक्स जे कैप है ना? तो फिर यहाँ पे क्या लिखोगे आप? कहाँ पे? Minus x minus two minus x minus two लिखोगे इस जगह पे? माइनस एक्स माइनस टू ये लिखोगे? अब आपको इसको ज़ीरो मानते हुए एक्स की वैल्यू निकालनी है। ऐसा क्वेश्चन भी आते हैं कि कोप्लेनरिटी तो खुद बता देता है और कोई मिसिंग कंपोनेंट की value p find the value of p find the value of x कुछ भी निकलवा लेगा। तो दोनों तरह के क्वेश्चन क्लियर है। एक तो चेक करना और एक खुद देके कोई मिसिंग कंपोनेंट निकलवाना। क्लियर चलो, अब फाइनली हम तीसरे केस की तरफ़ बढ़ रहे हैं, यानी इक्वे हाँ हाँ बताओ।
सर जैसे दो Vector को अपन ने हमेशा मानना है कि Co-Planar होंगे जैसे दो लाइंस को क्यों नहीं मानना?
हाँ हाँ क्योंकि लाइन की दो डायरेक्शन है और लाइन की डेफिनेशन में दिया हुआ है कि वो एक पॉइंट से पास होती है। लेट से ये दो Vector है तो दो Vector Vector में ये ये प्रॉब्लम नहीं है हमको कि Vector क्या है बेटा? Vector तो पॉइंट का पॉइंट की लोकेशन है। कोई पॉइंट है स्पेस में, उसकी लोकेशन है। अगर इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स थ्री फोर फाइव हैं तो इस पॉइंट की लोकेशन Vector फॉर्म में कहूँगा three i cap four j cap five k तो आप Vector को हमेशा हमेशा एक पॉइंट की लोकेशन के नज़रिए से देखा करो। लाइन तो लाइन है ना बेटा। और लाइन में क्या है, एक पॉइंट की लोकेशन तो आ रही है, साथ में एक पॉइंट आ रहा है जिससे वो पास हो रही है। तो लेट अस से कि ये दो लाइन्स हैं, एक ऐसे एक ऐसे। अब आप इसको कोप्लेनर इसलिए नहीं मान सकते क्योंकि वो जो पॉइंट है जिससे वो पास हो रही है, वो पॉइंट मान लो उस प्लेन पर नहीं हो तो। जबकि ये ये पंगा उसमें नहीं है Vector में कि किसी पॉइंट से पास होते हुए जाएगा वो। तो इसीलिए दो लाइंस को नहीं मान सकते कि कोप्लेनर है, दो Vectors को ही मान सकते हैं। दो Vectors ही हमेशा कोप्लेनर होंगे, Three Vectors का तो फिर चेक करने का तरीका है, और दो लाइंस को हम डायरेक्टली नहीं मान सकते कि वो Co-Planar. Is this clear? Check करना पड़ेगा इस तरीके से। ठीक है, क्लियर है?
लेकिन सर तो दोनों लाइन या उनकी Vector फॉर्म में
उनकी Vector फॉर्म अपन ओरिजिन से क्यों लिखेंगे? लाइन की पोजीशन Vector नहीं होती है, पॉइंट का पोजीशन Vector होता है। कोई पॉइंट होता है उसका पोजीशन Vector बनता है। लाइन की डेफिनेशन कैसे देते हैं? उस पर लाए होने वाले किसी एक पॉइंट से, प्लस वो लाइन जिस Vector से पैरेलल है वो उसकी डायरेक्शन बताती है। इन दो बातों से लाइन की डेफिनेशन मिलती है। ठीक है ना? लाइन की डेफिनेशन का ओरिजिन से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, हाँ चलो अब फाइनली तो जो काम आपने बिल्कुल स्टार्टिंग में देखा था, ये वाला equation of a plane passing through three non collinear points, जो कि डायरेक्टली आपके एनसीईआरटी की बुक में स्टार्ट करवा दिया गया है। उससे पहले अब मैंने बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें सीखी। अब आपको ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आएगी। तो अब हेडिंग डालो, equation of a plane passing through three non collinear points.
Equation of a plane passing through three non collinear points. सबसे पहले तो एक क्वेश्चन करेंगे आपसे, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है, एनालिटिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Why can't we draw a unique plane passing through three collinear points? भाई ये equation of a plane passing through three non collinear points ही क्यों कह रहा है? वाई इज इट नेसेसरी कि ये नॉन कोलिनियर ही हो? क्या होगा अगर वो तीन कोलिनियर पॉइंट्स हो जाएँ तो, है ना? तो वो क्या हो जाएगा कि अगर तीन पॉइंट्स कोलिनियर हैं तो वो एक ही लाइन में, तो वो स्ट्रेट लाइन बन गई, और एक स्ट्रेट लाइन से एक Unique Plane कभी नहीं निकल सकता, इनफाइनाइट प्लेन्स निकलते हैं। आपको बुक का एग्जांपल दिया था मैंने। लेट अस से कि इसकी जो बाइंडिंग है, इस पे तीन पॉइंट्स हैं, तो इन तीन पॉइंट से पास होने वाले देखो कितने सारे प्लेन हैं, ये भी है, ये भी है, और ये तो इतने से हैं और बना सकते हो, इनफाइनाइट तो पता नहीं कितने हैं ना, इमेजिन जो कर पा रहा हूं मैं। तो इसीलिए कोलिनियर पॉइंट्स नहीं कहेगा, हमेशा क्या कहेगा, नॉन कोलिनियर पॉइंट। तो ये क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, इसका आंसर हम ऐसे लिखेंगे, लिख लो आप, कॉपी पेस्ट कर लो, फिर आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हो चाहो तो। The three collinear points will make a straight line, ये आंसर इस क्वेश्चन का। The three collinear points will make a straight line. Now if the plane passes through these three collinear points, these three करो, those three नहीं, if the plane passes through these three collinear points, तो क्या होगा? It means that the plane passes through that line. अगर प्लेन तीन कोलिनियर पॉइंट से पास हो रहा है, इसका मतलब ये है कि the plane passes through that straight line containing those three collinear points. These three collinear points. लिख लिया यहाँ तक? हम्म, ठीक है, फिर हम लिखेंगे now there can be infinite number of planes passing through a straight line, so there will be infinite number of planes passing through three collinear points. That is it.
हम्म।
पहला भी थियोरेटिकल क्वेश्चन है।
ये आया हुआ है, इसलिए मतलब किसी सैंपल पेपर से निकाला हुआ है। लास्ट ईयर बच्चों ने पूछा था तो नोटेड डाउन है, तो आप भी ले लो, फायदा क्या बता जाए। और चलो आए ना आए, आपकी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग तो हो रही है। कर दूं स्क्रॉल नाउ, यहाँ से ऊपर वाला नाउ ये लो, हो गया। Now there can be infinite number of planes passing through a straight line. There can be infinite number of planes passing through a straight line. So there will be infinite number of planes passing through three collinear points and not a unique plane will pass. Infinite number of planes हो जाएंगे हमारे पास। हो गया? हो गया? ठीक है, हो गया। तो अब सब मेरी तरफ देखेंगे। और एक्चुअली आपको तीन Non Collinear Points से पास होने वाले Plane की इक्वेशन पता है। कॉन्सेप्ट स्टार्ट नहीं किया लेकिन आपको पता है कैसे। ये एक Plane है। तीसरे केस में आपको क्या दे रहा है? आपको डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन नहीं दे रहा, आपको नॉर्मल Vector नहीं दे रहा, कुछ नहीं दे रहा। आपको क्या कह रहा है, बस ये Plane तीन Non Collinear Point से पास हो रहा है, वो तीन Non Collinear Points देगा आपको। भाई ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट्स देगा या पोजीशन Vector देगा। Vector फॉर्म में देगा तो पोजीशन Vector देगा और Cartesian Form में देगा तो उसके कोऑर्डिनेट्स दे देगा। तो अगर ये Plane तीन Non Collinear Point से पास कर रहा है, that means तीन Non Collinear Points are lying on this Plane, तो इन तीन Non Collinear Points से बनने वाले Vectors का Scalar Triple Product जीरो होगा। रख दो और इक्वेशन रेडी है, रख दो और इक्वेशन रेडी है। अब शुरू करेंगे, सारा प्रोसेस सीखेंगे, बट करेंगे हम यही एक्चुअली।
अपन ने
कोलिनियरिटी, कोप्लेनरिटी, कोप्लेनरिटी प्रूव करी थी, है ना। कोलिनियरिटी पॉइंट्स की होती है, कोप्लेनरिटी लाइंस एंड Vectors की होती है। Okay, equation of a plane passing, तो फाइनली टॉपिक स्टार्ट हो रहा है, जो जिसकी बातचीत हो रही थी उसके बारे में भी बातचीत कर लेते हैं। तो इस तरह का एक फिगर बना लो आप, और जहां कुछ समझ नहीं आया तो प्लीज पूछ लो। बस ये टॉपिक और करेंगे आज, बाकी कल करेंगे। अभी बहुत सारा पार्ट बाकी है इसमें।
मैथ के प्री बोर्ड से पहले चैप्टर नहीं दो दिन।
कब है तो चांस ही नहीं किसी भी कीमत में। ये टॉपिक हो जाए वही बड़ी बात है, एक्सरसाइज तो दूर की बात है। सेवेंटी सिक्स पेजेस हैं अभी, देखो फोर्टी एट पेज पे हम।
वैसे वैसे भी सर तो हमारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन देते ही हैं।
हाँ
इंटीग्रेशन में भी जाने कहाँ से क्वेश्चन देंगे।
कोई बात नहीं,
बात कर रही एनसीईआरटी के देते हैं।
एनसीईआरटी के देते हैं।
कोई बात नहीं।
सर देखा कर
आप, आप है ना एनसीईआरटी नहीं पढ़ते होंगे, इसलिए आपको नहीं लग रहा है कि हमारे एक बड़े हुए क्वेश्चंस हैं।
नहीं सर मतलब कुछ कुछ ऐसा भी नहीं कि हाँ क्या क्या है
हाँ ये सर आरडी शर्मा करके जाते हैं।
Okay, X Y Z axis draw करो फटाफट और एक प्लेन ड्रॉ करो। चलो एक बार X Y Z axis draw कर लिया आपने, X Y Z axis draw कर लिया। ओके चलो देखो, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस मेरे साथ में ड्रॉ करो, एंड जेड एक्सिस। ये तो ड्रॉ हो गया ना सबका। अब ये प्लेन ड्रॉ कर सकते हो ऐसे, like this, like this, like this, भाई थ्री डी में बना।
वो आते हैं सब एक ही प्लेन में ना।
हाँ तीनों पॉइंट्स हैं, सब नहीं, तीन ही पॉइंट्स की बात होगी। और एक चौथा पॉइंट अपन आर्बिट्रेरी फिर मानेंगे पी, तो चार पॉइंट्स हो जाएंगे और वो चारों एक ही प्लेन पे होंगे। तो इस प्लेन पर, ये प्लेन ड्रॉ कर लिया सबने, इस प्लेन पर तीन पॉइंट्स मार्क करूंगा। सबसे पहले मैं ए बी सी, ये तो गिवन है, ये तो क्वेश्चन में गिवन होंगे ये तीन पॉइंट्स। और चौथा मैं अपनी इस इक्वेशन बनाने के खातिर ये चौथा पॉइंट मैं पी ले लेता हूं, आर्बिट्रेरी पॉइंट। तो चार पॉइंट्स दिख रहे हैं आपको प्लेन पर, पी ए बी सी दिख रहे हैं। अच्छा, चारों के पोजीशन Vector बनाते हैं। तो पॉइंट ए का पोजीशन Vector, पोजीशन Vector कैसे बनाते हैं, ओरिजिन से कनेक्ट करके, इसको मान लिया स्मॉल Vector है। पॉइंट बी का पोजीशन Vector बना लो और उसको मार्क कर लो स्मॉल लेटर में पोजीशन Vector बी, और सी का स्मॉल सी, Vector सी। और जो पी का होता है उसका तो स्टैंडर्ड फॉर्म में हम हमेशा आर बनाते ही हैं। Vector पी, जो पॉइंट पी होता है आर्बिट्रेरी पॉइंट जिसके कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई जेड होते हैं, उसका हमेशा पोजीशन Vector युगो युगो से एक ही बनता है, Vector आर। लाइन की इक्वेशन में भी वही बनाया था हमने और अभी भी वही बना दी। तो ये चार पॉइंट के चार पोजीशन Vector बन गए बच्चों सभी के। ओके, ठीक है, इतना हो जाए तो फिर बताओ, हो गया? हाँ नहीं नहीं कर लो, आराम से कर लो। ये बाकी चीजें जो मैंने ब्लू से ड्रॉ करा है ना, इतना ही ड्रॉ करो, समझते भी जाओ साथ के साथ। जो ब्लू हाईलाइट हो रहा है उतना ही ड्रॉ करो और फिर आगे का मैं बताता हूँ।
सर कल का टाइम
कल का टाइमिंग देखते हैं, मॉर्निंग में और इवनिंग में दोनों टाइम बुला लेंगे। मॉर्निंग में तो है ही और इवनिंग में बुला लेंगे। बेटा कॉन्सेप्ट तो देखो 48 पेज पे अभी अपन 76 पेजेस हैं, दिख रहे हैं आपको? अभी मैं आपको गिनवाऊंगा, ये कॉन्सेप्ट कर लो, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या क्या पढ़ना बाकी है, कितने सारे कॉन्सेप्ट पढ़ने बाकी हैं और एक एक कॉन्सेप्ट में कितना टाइम लगता है अगर ढंग से ही पढ़ें तो, ठीक है ना। और क्यों चिंता करते हो,
सर आपसे कुछ ऐसा बताओ इससे हम दो दिन में कितना प्रोबेबिलिटी करते हैं। वो आते हैं ना एक रात में सिलेबस
कर ही नहीं सकता, कर ही, कर ही, कर ही नहीं सकते,
प्रोबेबिलिटी
नहीं कर सकते, नहीं कर सकते और सोचो भी मत, नहीं कर सकते और सोचो भी मत।
से तो बड़े कैलकुलस करके जाएंगे ना।
इससे बढ़िया जो आता है उसको रिवाइज करके जाओ और अच्छे से कर, पेपर दे के आओ। जितना आता है अपनी स्ट्रेंथ पे खेलो, जो चीज नहीं आती उस पर क्यों गेम खेलना, ठीक है ना।
कैलकुलस
हाँ, प्रोबेबिलिटी हमारे यहाँ से पढ़ने के बाद आप ये सब क्वेश्चन ही नहीं करोगे कि सर आप ये नहीं कहोगे कि प्रोबेबिलिटी डिफिकल्ट भी है क्या, इतनी आसान लगेगी। एक बार हो जाने दो उसको, उस चीज को टाइम दो, है ना, ठीक है। चलो इतना हो गया, ओके let's see. अब स्क्रीन पे देखो, अब स्क्रीन पे देखो बच्चों सब लोग देखो, हमारे पास है ना तीन पॉइंट्स हैं जो गिवन है, ए बी सी, और चौथा पॉइंट मैंने मान लिया। तो जो तीन पॉइंट्स गिवन होंगे ना ए बी सी, उनमें से कोई भी एक पॉइंट पिक करेंगे हम। लेट अस से मैंने पॉइंट ए पिक कर लिया, ठीक है। उस पॉइंट ए से मैं बचे हुए तीन पॉइंट्स को कनेक्ट करूंगा और Vector बनाऊंगा। ए से बी Vector बनाया ना, A B vector, A C vector, A P vector. Is this clear? A B vector, A C vector and A P vector. मतलब इनिशियल पॉइंट तीनों का ए और टर्मिनल पॉइंट वो जो तीन है, ऐसे तीन वेक्टर्स बन जाएंगे, A B, A C, A P. मुझे बताओ तीनों वेक्टर्स Plane पे होंगे, क्योंकि चारों पॉइंट्स Plane पर है। अगर चारों पॉइंट्स Plane पर हैं तो तीनों वेक्टर्स भी, चार पॉइंट से जो तीन वेक्टर्स बन रहे हैं वो भी Plane पर ही होंगे, यहां तो कोई डाउट नहीं है। अब सुनना जरा, इनमें से ए बी और ए सी का क्रॉस प्रोडक्ट अगर मैं करूं, ए बी और ए सी का क्रॉस प्रोडक्ट मैं करूं, तो तीसरा Vector जो, मतलब जो इनका क्रॉस प्रोडक्ट वाला Vector है वो Plane से बाहर आएगा, परपेंडिकुलर होगा। तो ये इस तरीके का Vector आपको दिख रहा है, ये Plane से बाहर आ रहा है, ए बी क्रॉस ए सी है, ये ए बी क्रॉस ए सी है। अब ये जो Plane से बाहर आ रहा है इस Plane के परपेंडिकुलर है, तो अगर ये Plane के परपेंडिकुलर है तो Plane पे लाया होने वाले हर एक Vector के परपेंडिकुलर है, तो Plane पर एपी Vector भी लाया कर रहा है, तो इसका और इस एपी Vector का डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। बस इक्वेशन बन गई।
ठीक है? फिर से, तीन Vectors है मेरे पास, दो का तो करा क्रॉस प्रोडक्ट ए बी और एसी का तो करा। अच्छा इन दोनों का ही क्यों किया सर? क्योंकि A B C points clear cut given है। ए बी सी पॉइंट तो क्लियर कट गिवन है ना आपको तो इन दोनों का ही करो ताकि एक न्यूमेरिकल वैल्यू मिले। ठीक है ना? न्यूमेरिकल वैल्यू पूरी कंप्लीट मिले एक्स वाई जेड में नहीं मिले। और उसका फिर डॉट प्रोडक्ट कर दो किससे? जो पी आर्बिट्रेरी पॉइंट बनाया ना, उसका भी एक Vector बना दो एपी तो ये जो क्रॉस प्रोडक्ट है, यानी इसका और इसका डॉट इनके बीच में भी 90 डिग्री का एंगल है। ये जो ये परपेंडिकुलर Vector बना है, ये तो पूरे Plane से ही परपेंडिकुलर है, Plane पे लाने वाले हर एक Vector से परपेंडिकुलर है। तो ये एपी Vector भी इसी पे लाया कर रहा है तो एपी और इसका डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो इक्वेट कर दो। Is this clear चलो फिगर कंप्लीट करो एक बार अब, फिर नीचे लिखवाते हैं। प्रियांशी फिगर कंप्लीट कर लिया? ये परपेंडिकुलर Vector बना दिया एबी क्रॉस एसी इसको आप चाहो, अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो Vector एन से भी डिनोट करा सकते हो, क्योंकि जो Vector Plane से परपेंडिकुलर होता है उसको Vector एन कहते हैं नॉर्मल Vector शॉर्ट में है ना, कह सकते हो आप, चाहो तो। अदरवाइज़ ऐसे भी रहने दो तो कोई दिक्कत नहीं। चलें आगे? चलो जी तो अब कुछ लिख लेते हैं इक्वेशन बनाने के लिए। तीन पॉइंट्स मान लेता हूँ मैं ए बी और सी जो गिवन है, और वो तीन Non Collinear Points हैं। ए के कोऑर्डिनेट्स मान लेता हूँ मैं X one Y one Z one clear लिख देता हूँ थोड़ा सा कटे हुए अक्षर। और बी के मान लेता हूँ मैं X two Y two Z two और सी के मैं मान लेता हूँ X three Y three Z three.
Sir यहाँ पर एन Vector एक ही Vector भी होगा ना?
N vector तो ए बी क्रॉस ए सी होगा। ए बी और ए सी का जो क्रॉस Vector है, जो Plane से बाहर आ रहा है, वो होगा Vector एन तो। ठीक है ना? एपी तो उसी पे लाया कर रहा है। ए को तो माना मैंने X one Y one and Z one X two Y two Z two and X three and and C के coordinates X three Y three C three be the three non collinear points which are lying on the plane ये तो गिवन होंगे बेटा। ये नो कोऑर्डिनेट्स तो गिवन होंगे आपको, इसके बारे में टेंशन मत करो। अब चौथा पॉइंट मैंने मान लिया और उसके कोऑर्डिनेट्स मैंने क्या मान लिया एक्स वाई जेड क्यों एक्स वाई जेड क्यों मान रहा हूँ? क्योंकि आपको इक्वेशन एक्स वाई जेड की फॉर्म में चाहिए। X Y Z be any arbitrary point lying on the plane and the point P जिसके coordinates X Y Z be any arbitrary point lying on the plane. हो गया यहाँ तक? चलते हैं आगे। अब इनके पोजीशन Vector मान लेते हैं ए बी सी पी चारों के। तो चारों पॉइंट के पोजीशन Vector मैं मान रहा हूँ। पॉइंट ए का position vector vector O A होगा और शॉर्ट में इसको लिख दिया मैंने Vector ए। पॉइंट बी का position vector vector O B होगा और शॉर्ट में लिख दिया मैंने पोजीशन Vector बी। सी का ओ सी होगा, शॉर्ट में लिख दिया सी। एंड पी का ओ पी होगा और उसको शॉर्ट में क्या लिख दिया Vector आर। ये सब फिगर में भी अपन ने डिनोट किया है सारा।
Let the position vectors of these four points A, B, C and P be vector A, vector B, vector C and vector R. ठीक है, अब ट्राइंग, हाँ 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 हो गया। अब चार पॉइंट में से कोई भी एक पॉइंट पिक कर रहे हैं हम, लेट अस से मैं पॉइंट ए पिक कर लेता हूं और ए को इनिशियल पॉइंट मानते हुए और बाकी तीन को टर्मिनल पॉइंट मानते हुए तीन Vector बना रहा हूं, vector A B, vector A C, vector A P. Sir A को ही क्यों पिक किया? कोई बात नहीं, आप बी को पिक कर लो, आपकी इच्छा है, बस स्टैंडर्ड फॉर्म में उसने ए को पिक किया है, इक्वेशन बनाने की जो स्टैंडर्ड फॉर्म है। ए को पिक किया, तीन वेक्टर्स कौन से बने? Vector A B, vector A C, vector A P. मुझे बताओ vector A B, vector A C, vector A P की कंपोनेंट फॉर्म निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? यूजिंग ट्रायंगल लॉ। कैसे निकालेंगे? Vector ए बी कैसे निकालेंगे? ट्रायंगल लॉ से vector B, vector O B minus vector O A निकालेंगे ना। तो applying triangle law we will find vector A B, vector A C and vector A P, जो कुछ ऐसा निकलेंगे। Applying triangle law we have vector A B equal to vector, देखो Vector ए बी कैसे निकलेगा ट्रायंगल लॉ से, vector O B minus vector O A. अब Vector ओ बी को आपने शॉर्ट में क्या लिखा है? Vector बी, और Vector ओ ए को शॉर्ट में क्या लिखा है? Vector. मैंने डायरेक्टली लिख लिया, समझ में आ रहा होगा। Vector ए बी कैसे, वही या तो ऐसे देख लो terminal point minus initial point, है ना, या फिर Vector फॉर्म में ट्रायंगल लॉ से देख लो। ए बी तो हो जाएगा बी माइनस ए, ए सी हो जाएगा vector C minus vector A, और ए पी क्या हो जाएगा? Vector R minus vector A. तीन Vector मिल गए, इन तीनों का Scalar Triple Product मार्क करो जीरो, इक्वेशन रेडी है, क्योंकि ये तीनों Vector होना हो Plane पर ही लाया करते हैं। चार पॉइंट ही Plane पे लाया कर रहे थे तो चार पॉइंट से बनने वाले तीन Vector भी Plane पर ही लाया करेंगे। ठीक है, तो देखो आगे क्या कहता है, ये यही कह रहा होगा most probably. Now the three vectors vector AP, AB and AC lie on the same plane, that is they are coplanar. So the scalar triple product of these three vectors will be equal to 0. The three vectors AP, AB and AC lie on the same plane, that is they are coplanar. So the scalar triple product of these three vectors would be what? 0. Scalar triple product तीनों का क्या बनता है? 0 बनता है।
ठीक है? तो तीनों का Scalar Triple Product कैसे निकालोगे? ए बी ए पी को पहले रखो और ए बी क्रॉस ए सी करो। A P dot A B cross A C equal to zero A P dot A B cross A C equal to zero अब ए पी को कैसे लिखोगे? Are minus A A B को कैसे लिखोगे? बी माइनस ए और ए सी को कैसे लिखोगे? सी माइनस ए तो R minus A dot B minus A cross C minus A equal to zero. This is the required ये vector इक्वेशन है रिक्वायर्ड जिसकी तलाश थी अपने को। Vector फॉर्म में यही इक्वेशन है, अजीब से दिख रही है बट यही है, ठीक है ना, क्लियर? अच्छा ये ब्रैकेट लगाना मत भूलना, आपको ये ब्रैकेट वेस्ट तो नहीं लग रहा? ये ब्रैकेट वेस्ट नहीं है। अगर ये ब्रैकेट में नहीं लगाऊँ तो पता है क्या हो जाएगा? सपोज करो ये ब्रैकेट में हटा दूँगा तो आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर दोगे, ठीक है ना। सो दिस इज नॉट वे। जब अपन सिंगल लेटर में लिख रहे थे ना, जैसे vector A dot B cross C लिख रहे थे, तो भी देखो बी क्रॉस सी के अगल बगल में ब्रैकेट लग रहा था ना, लग रहा था, तो ये वही बी है, ये वही सी है, तो इसके बगल जैसे स्मॉल ब्रैकेट यूज होगा तो फिर बिग ब्रैकेट यूज करेंगे,
Cartesian Form और तगड़ी।
इजी बनेगी। और हाँ, मतलब बनाते टाइम तगड़ी लगेगी, बन जाएगी ना जब लास्ट में। बहुत ही Scalar Triple Product जीरो रखते थे तो Cartesian Form क्या होते थे? तीनों Vectors के तीनों रो में तो अरेंज होते थे। आर माइनस ए को फर्स्ट रो में अरेंज करो, बी माइनस ए को सेकंड रो में, सी माइनस ए को थर्ड रो में। आर माइनस ए, आर क्या है? एक्स वाई जेड, ए क्या है? X one Y one Z one, x minus x one, Y minus Y one, Z minus Z one. पहली रो अरेंज, सेकंड रो में बी माइनस ए करना है। बी क्या है? X two Y two Z two, तो X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one. फिर तीसरी रो में तीसरे वाले Vector का सी माइनस ए, सी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं? X three Y three Z three, तो X three minus X one, X Y three minus Y one and Z three minus Z one equal to zero रख दो और इक्वेशन रेडी। चलो Cartesian Form. This is the required vector equation of a plane passing through three non collinear points.
हमने तो जानी ही
तो का-, इसको तो कंप्लीट करो, Cartesian Form लिखो से at least. This is the required vector equation of a plane passing through three non-collinear points. ठीक है, Cartesian Form में पहले अपन चारों Vector को डिफाइन कर लेते हैं। आर Vector को तो x I cap, y j cap and z k cap, उसके x one Y one Z one, इसके x two Y two Z two and इसको x three Y three Z. ऊपर
जैसे तो अपन Plane की निकाल रहे हैं।
तो इसमें पी पॉइंट लेना ज़रूरी क्यों है?
पी पॉइंट लेना ज़रूरी क्यों है? इक्वेशन क्या होती है? What do understand by equation जो कि किसी भी चीज़ की डेफिनेशन दे किसी पॉइंट के माध्यम से एक्स वाई जेड नाम के पॉइंट के माध्यम से। उस Plane पर लाए होने वाले हर एक पॉइंट हर एक पॉइंट उस एक्स वाई जेड को सेटिस्फाई करेगा, यही उसकी डेफिनेशन है। तो इक्वेशन बनाने के लिए एक्स वाई जेड पैदा करना पड़ेगा। अगर आप तीन कोलिनियर Non Collinear Points ही उठा लें तो वो तो न्यूमेरिक फॉर्म में है, तो एक्स वाई जेड में कुछ पैदा ही नहीं हुआ। तो आपको एक आर्बिट्रेरी पॉइंट मानना पड़ेगा। वो पॉइंट हमने माना है यहाँ पर है, हमने माना है कि वो यहाँ पर, एक्चुअली वो पॉइंट रिप्रेजेंटेटिव है उन सारे पॉइंट्स का जो उस Plane पे लाया कर रहे हैं। वो पॉइंट ये नहीं है, वो पॉइंट ये ए बी वही पॉइंट है, ये बी भी वही पॉइंट है, सी और पता नहीं जितने भी पॉइंट्स उस Plane पे लाया कर रहे हैं ना, उसका एक रिप्रेजेंटेटिव है जिसका नाम रख दिया एक्स वाई जेड। अब जो इक्वेशन बनेगी एक्स वाई जेड में बनेगी, तो उस Plane पे लाया होने वाले हर एक पॉइंट इसको सेटिस्फाई करेगा, L H S R H S equal करेगा। ठीक है, क्लियर है? ठीक है, Cartesian Form ले लीजिए हमने आर ए बी सी, हो गया। ठीक है, तो नाउ उसको अरेंज कर देता हूँ मैं, R minus A dot B minus A cross C minus A equal to zero करना है। आर माइनस ए को ऐसे ही अरेंज करोगे, इम्प्लाइज, देखो ये तो आर माइनस ए है केवल, ठीक है ना, आर में से ए को माइनस करोगे, ये आर था ऊपर, उसमें से इस ए को माइनस करोगे तो x minus x one, y minus y one and z minus z one, I cap J cap K cap dot, इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट कैसे अरेंज करोगे, मैट्रिक्स फॉर्म में अरेंज करोगे। कैसे अरेंज करोगे, मतलब डिटर्मिनेंट फॉर्म में अरेंज करोगे, जिसमें आप ऊपर तो लिखोगे I cap J cap K cap, और सेकंड एंड थर्ड रो में क्या लिखोगे, सेकंड रो में तो बी माइनस ए Vector के स्केलर कंपोनेंट्स और इसमें सी माइनस। तो बी माइनस ए कैसे मिलेगा, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one. C minus A कैसे मिलेगा, x three minus x one, y three minus y one and z three minus z one. और इसका जब आप डॉट प्रोडक्ट करोगे इसके साथ, तो आई जे के की जगह इसके स्केलर कंपोनेंट्स आ जाएँगे, ये आई जे के की जगह इसके स्केलर कंपोनेंट्स आ जाएँगे, एक ही थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स हो जाएगी।
आई जे के की जगह।
ठीक है, तो फाइनल स्टेप है ये वाले इक्वल टू जीरो।
हो गया यहाँ तक? This is the required, अच्छा लिख लो एक लाइन नीचे, this is the required Cartesian equation, इसमें लिखी हुई नहीं है, फिर इंटरसेप्ट फॉर्म शुरू हो गई तो कल ही करेंगे। एक लाइन लिख लो, this is the required Cartesian equation. कोई कहे सर ये इक्वेशन है क्या? हाँ ये इक्वेशन है। देखो इसमें L H S part solve करोगे तो एक्स वाई जेड में कुछ निकलेगा और R H S part zero. तो कोई भी एक ऐसी चीज जिसमें एल एच एस पार्ट में एक्स वाई जेड हो और आर एच एस में जीरो हो, वो इक्वेशन होती है कि नहीं होती? होती है ना। चलिए अब क्विकली दो मिनट के अंदर ये डिस्कस करते हैं या एक्चुअली बचा क्या है इस चैप्टर में। इक्वेशन की तीनों फॉर्म तो सीख लिया अपन ने, कोप्लेनैरिटी सीख ली, Scalar Triple Product सीख लिया, ये अपन ने प्लेन के बारे में सीख लिया। अब जो बचता है अभी दो फॉर्म्स और हैं इक्वेशन की, एक होती है इंटरसेप्ट फॉर्म। इंटरसेप्ट फॉर्म ये जस्ट इससे वेरी नेक्स्ट टॉपिक अपन यही सीखने वाले हैं, intercept form of equation of plane, ठीक है। उसके अलावा एक ऐसे प्लेन की इक्वेशन पूछेगा आपसे, equation of a plane, equation of a plane which is passing through two planes, which is passing through two planes. दो प्लेन्स आपको गिवन देगा, मतलब उसकी इक्वेशन गिवन देगा, प्लेन्स गिवन देगा मतलब वही प्लेन उठा के थोड़ा ना देगा, उसकी इक्वेशन बताएगा कि ये इसकी इक्वेशन, ये इसकी इक्वेशन, ये दो प्लेन्स हैं। एक तीसरा प्लेन कोई सोचो जो इन दोनों के इंटरसेक्शन से पास हो रहा हो। अब दो प्लेन का इंटरसेक्शन हमेशा एक लाइन होती है, तो उस लाइन से तीसरा प्लेन निकलेगा। जैसे मान लो कि ये एक प्लेन है, ये दूसरा प्लेन है, तो इसका इंटरसेक्शन एक लाइन है, तो उसके इंटरसेक्शन से तीसरा प्लेन निकलेगा, उसकी इक्वेशन बताओ, वो है एक टॉपिक है ना। उस, उसके बाद फिर angle between two planes, plane और लाइन दोनों ही काफी इजी है। एंगल वाले कॉन्सेप्ट तो सारे इजी हैं और वही कट गए आपके, लेकिन बहुत इजी है। एंगल बिटवीन टू प्लेन्स उसको भी नहीं छोड़ेंगे हम, और angle between a line and a plane, angle between a line and a plane. और फिर वो डिस्टेंस वाले जैसे लाइन में आए थे ना लास्ट में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन शॉर्टेस्ट, उसमें तो लाइंस के बीच में डिस्टेंस दूर रहा था, अब प्लेन्स के बीच में डिस्टेंस देखेगा। Shortest distance between two planes, नहीं टू प्लेन्स नहीं होते, दो प्लेन्स होते हैं बस, है ना। Shortest distance between two planes, और एक होता है shortest distance between, between a point and a plane, ये भी आ, आता है कई बार, a point and a plane. तो ये टॉपिक अपने को अभी बचते हैं कवर करना। अपन ने क्या क्या पढ़ लिया? एक प्लेन की, प्लेन की तीन तरह की इक्वेशन, जब आपको ओरिजिन से डिस्टेंस गिवन हो, जब आपको नॉर्मल वेक्टर गिवन हो, और अब आज पढ़ा कि तीन नॉन कोलिनियर, ये तीन तो मेन टॉपिक पढ़ लिए, और उसके इर्द गिर्द घूमते हुए टॉपिक जैसे ही Scalar Triple Product और Coplanarity of two vector, three vectors and Coplanarity of Two Lines, ये पढ़ लिया अपन, ठीक है। तो जितना पढ़ा
ऐसे करके दो
एक्सरसाइज बनानी चाहिए थी
बनाने, नहीं, वो तो सही बात। देखो, अपन क्या क्या कवर कर पाएँगे वो भी सुनो, अपन एक पार्ट में ये दो कवर कर पाएँगे, क्योंकि अगर एक साथ कवर कर, करेंगे तो कर भी नहीं पाएँगे। Angle between two planes and ये छोटा सा टॉपिक है वैसे तो तो कोशिश करेंगे कि फिर बचे हुए चार एक में करें, और अगर नहीं हो पाएगा तो फिर एंगल के दो एक क्लास बनाएँगे और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस की एक अलग ही क्लास बनाएँगे।
और सर अपनी पहले शॉर्टेस्ट वाली पहले बनाना एंगल मतलब कि एंगल।
देखो इक्वेशन एक हाँ ये कर सकते हैं कि शॉर्टेस्ट की पहले बनाते हैं एंगल की लास्ट में बनाते हैं, वो कर सकते हैं but intercept form of a plane ये तो पहले करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी इक्वेशन चल रही है ना तो ये इक्वेशन ही है इंटरसेप्ट फॉर्म भी इक्वेशन ही है तो वो तो साथ के कंटिन्यूशन में चल okay thank you so much for listening to us have a nice day keep learning and bye okay bye.